Hello guys, so welcome back to YouTube channel of teams for win. So I hope आपसे काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। सो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात कर रहे हैं Borussia Monchengladbach versus Bayern Munich के बीच में, जो बुंदेसलीगा एंड प्रीमियर लीग आज से शुरू है। सो दोनों ही मैच में कवर करूंगा। इस वीडियो में कवर करने वाले बुंदेसलीगा, सेकंड में कवर करेंगे प्रीमियर लीग। सो, uh, क्या कुछ जो है पहले ही मैच के लिए लाइनअप्स वगैरह हो सकते हैं, कौन से क्या कुछ नए प्लेयर्स दोनों ही टीम्स में देखने को मिलेंगे एंड क्या कुछ नई साइनिंग्स भी लाइक होती है आपको पता है टीम्स में, एंड क्या पूरे लाइनअप खिलाएंगे या फिर कैसा कुछ जो है नए प्लेयर्स की फॉर्मेशन लेकर उतर सकते हैं कुछ। सो, uh, सब कुछ आगे वीडियो में डिस्कस करने वाले, सो वीडियो को आखिर तक देखते रहना। And small league and grand league के पिक्स भी जो है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ एंड पर्टिकुलर मैं भी ग्रैंड लीग खेलने वाला हूँ, सो ज्वाइन करके मैंने भी रखा है, बाकी आप भी कर सकते हो ग्रैंड लीग अगर खेलना चाहो तो। शुरू के मैचेस में आई थिंक ग्रैंड लीग काफ़ी अच्छी हो सकते हैं, सो इस वजह से। बाकी अब चलते हैं अपना सीधा प्रीव्यू पर। सो आ चुके हैं Borussia Monchengladbach versus Bayern Munich, Bundesliga जो शुरू होगी बारह बजे रहने वाले इस मैच की डेडलाइन। वेन्यू की बात करूँ तो बोरुसिया पार्क मोनशेनग्लैडबैक जर्मनी में मैच होने वाला। शो इधर से जो है मोनशेनग्लैडबैक का होम ग्राउंड रहने वाला ही है। बाकी लास्ट सीजन में स्टैंडिंग्स की एक बार बात कर लूँ, देन बोरुसिया जो है लास्ट सीजन एट्थ प्लेस पर उन्होंने बुंदेसलीगा ख़त्म किया था। Bayern Munich जो थी वो विनर थी, उन्होंने बुंदेसलीगा जो है फर्स्ट प्लेस पर ख़त्म किया था। देन उसके बाद हम आ जाते हैं अपना कि आप Telegram Channel जाके ज्वाइन कर सकते हो सभी अपडेट्स एंड लाइनअप्स के लिए। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, सो जाके आप लिंक से ज्वाइन कर लेना, या फिर आप Telegram Channel में लाइक telegram में जाकर TEAMS4WIN सर्च करोगे तो भी आपको जो है चैनल मिल जाएगा। बाकी इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना मत भूलना, क्योंकि सभी जो स्पोर्ट्स की न्यूज़ है वो आपको वहाँ देखने को मिलती रहती है। बाकी एक बार मैं आपको सर्च करके भी दिखा देता हूँ, बाय द वे अगर लिंक वर्क नहीं करता है तो आपके लिए सर्च मेथड काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो आपको आ जाना है telegram में, सर्च बार में आकर आपको सर्च करना है TEAMS4WIN, एंड जैसे आप सर्च करते हो सबसे ऊपर आपको चैनल मिलेगा, उसमें आपको जाना है एंड यहाँ पे आपको मेन चैनल का लिंक दिया होगा, सो ये आपको ज्वाइन करना है। सेकंड चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, बास्केटबॉल के लिए एक अलग चैनल है वो जाके आप देख सकते हो, बाकी दूसरे भी है वो भी चेकआउट कर लेना। बाकी इंस्टाग्राम वैसे सर्च करके आप इंस्टाग्राम में सर्च करते हैं TEAMS4WIN तो आपको मिल जाता, बट कोई दिक्कत नहीं है। इंस्टाग्राम का लिंक भी मैंने यहाँ पर अपडेट किया हुआ है, ट्विटर का भी किया हुआ है, क्योंकि ट्विटर पर तो ट्वीट्स एंड इंस्टाग्राम पर आपको क्रिकेट के related facts, records and news वगैरह टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, सो जाके देख लेना। बाकी यूट्यूब पर तो देख ही रहे हो, सब्सक्राइब तो आई होप आपने सबने कर ही लिया होगा। अब वापस चलते हैं एक बार अपने प्रीव्यू पर। सो मैं बात करूँ लाइनअप की, देन बोरुसिया मोनशेनग्लैडबैक की तरफ से जो है सोमर इधर से गोलकीपिंग में आ सकते हैं। उसके बाद डिफेंस की मैं बात करूँ तो लेनर, गिंटर, एलवेदी जो ये ट्रायो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड एक्सपीरियंस ट्रायो है। लेनर की बात करूँ दो गोल छः असिस्ट इनके लास्ट सीजन में थे। उसके अलावा गिंटर ने दो गोल एक असिस्ट किया था, एलवेदी के पाँच गोल दो असिस्ट से। सो डेफिनेटली तीनों ही प्लेयर काफ़ी अच्छे बनते हैं। उसके बाद में आ सकते हैं स्केली, जो लास्ट सीजन जो थे यूज़ नहीं हुए थे, बट अभी जो मैचेस हुए लाइक क्लब फ्रेंडली मैचेस या डीएफपी के uh, जो मैच हुए उसमें स्केली को जो है यूज़ किया गया है इधर डिफेंस में। सो आई थिंक कि मेन लाइन पे भी आज रह सकते हैं।
उसके बाद बात करूँ मिडफील्ड सेक्शन की तो क्रेमर आ सकते हैं, यहाँ से न्यू हाउस काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, हरमैन आ सकते हैं एंड देन रह सकते हैं इधर से स्टिंडल। उसके बाद में आप सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन में बात करो तो वोल्फ आ सकते हैं एंड देन रह सकते हैं इधर से प्ली। सो ये कुछ जो है लाइनअप देखने को मिल सकते हैं मोनशेनग्लैडबैक की तरफ से। हालांकि वोल्फ जो है लास्ट सीजन चार गोल दो असिस्ट थे। उसके अलावा इधर से प्ली की बात करूँ तो बारह गोल पाँच असिस्ट इनके थे। एंड इन दोनों में से अगर आप एक मेरे को पिक करने को बोलोगे देन डेफिनेटली प्ली एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस बनते हैं। मिडफील्ड सेक्शन में से आई थिंक स्टेंडल एंड न्यूहास एक मस्ट पिक आपके लिए होने चाहिए। डिफेंस सेक्शन में जाते हैं देन आई थिंक कि लेनर एलवेदी काफ़ी अच्छे पिक जो है निकल कर आ जाते हैं बोरुसिया मोनशेनग्लैडबैक की तरफ से। इंजरी न्यूज़ की बात करूँ, बेंच मैनी इधर से नहीं खेलने वाले, डोकरे नहीं खेलेंगे, एम्बोलो आउट है, कोन आउट है एंड इधर से देन जकारिया भी जो है नहीं खेलने वाले हैं। सो ये कुछ इंजरी न्यूज़ रहने वाले। अगर इसमें कुछ अपडेट अपडेट होता है देन ज़रूर से मैं आपको बताने वाला हूँ। Telegram Channel पर फटाफट से चले जाना। बाकी उसके बाद पेनल्टी की बात करूँ तो पेनल्टी जो है लास्ट स्टिंडल नॉर्मल लेते हैं सो वही लेंगे। उसके बाद में फ्री किक्स वगैरह भी स्टिंडल या फिर न्यूहास में से कोई ले सकता है, बट ज़्यादा चांसेस है फ्री किक्स वगैरह भी स्टिंडल के खाते में जाएगी ज़्यादा, और कुछ प्लेयर्स थे नहीं। बाकी इस टीम के एक बार आप रिसेंट मैच भी हम देख लेते हैं कि कौन से जो है रिसेंट मैचेस हुए हैं। सो, इन्होंने खेला है लास्ट मैच अगेंस्ट कैसर स्लोटन, जिसमें इन्होंने वन नील से विन किया था। डीएफबी पोकल का वो मैच था, लास्ट स्टिंडल का आया था उस मैच में गोल। उसके अलावा इन्होंने उससे पहले एक मैच खेला था ग्रोनिंगेन के अगेंस्ट में, टू वन से इन्होंने विन किया था। ये क्लब फ्रेंडली मैच था, उसमें एक गोल तो आया था लास्ट स्टिंडल का, एक आया था इनका ओन गोल। सो ये इस तरीके से कुछ इनका लास्ट मैचेस रहे। स्टिंडल एक डेफिनेटली अच्छी चीज़ बनकर आ रहे हैं पिछले कुछ मैचेस में भी। एंड एंड अगर मैं बात करूँ इधर से देन सत्रह गोल पंद्रह असिस्ट लास्ट सीजन में किए थे इन्होंने। सो डेफिनेटली एक अच्छी चॉइस आपके लिए बनेंगे। उसके बाद में आ जाते हैं Bayern Munich के ऊपर। सो Bayern Munich की तरफ से जो है लाइनअप रह सकते हैं, जिसमें न्यूअर इनके सबसे एक्सपीरियंस गोलकीपर जो है गोलकीपिंग कर सकते हैं। उसके बाद में बात करूँ मैं इधर से डिफेंस की तो बोनासार आ सकते हैं जो आए हैं आरबी लेप्जिग से। सो सॉरी बोनासार इधर ही थे, उपाम कैनो जो है लेप्जिग से आए हैं एंड काफ़ी अच्छा डिफेंस प्लेयर है। बोनासार थोड़े से इनएक्सपीरियंस है, फिर मैं ऐसे बोल सकता हूँ। काफ़ी कम मैचेस जो है लास्ट सीजन खेले, तीन असिस्ट फिर भी कर दिए थे। उसके अलावा न्यानजो है जो लास्ट सीजन छः मैचेस खेले थे। देन आ जाते इधर से डेविस एक गोल तीन असिस्ट। इधर से डेफिनेटली अलाबा जो गए हैं सो कमी आई थिंक थोड़ी बहुत हो सकते हैं डिफेंस सेक्शन में ज़रूर से। सो Bayern Munich की ये रह सकता है डिफेंस। उसके बाद में आ जाते हैं मिडफील्ड पर, तो Bayern Munich का डिफेंस इतना खास नहीं है जितना मिडफील्ड है इनका। मिडफील्ड एंड सेंटर फॉरवर्ड काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है इनका है। फिलहाल के लिए किमिच है जिन्होंने लास्ट सीजन छः गोल चौदह असिस्ट किए थे। उसके बाद आते हैं गोरेट्स का आठ गोल नौ असिस्ट, सेन आते हैं देन उसके बाद दस गोल बारह असिस्ट एंड देन आते हैं मुलर इधर से पंद्रह गोल चौबीस असिस्ट के साथ। सो ये रहने वाला इनका कुछ मिडफील्ड किमिच गोरेट्स का सेन एंड मुलर के साथ में। बात करूँ मैं इधर सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन की तो गेनेब्री आ सकते हैं जिन्होंने लास्ट सीजन ग्यारह गोल सात असिस्ट है एंड उसके बाद में आते हैं लेवेंडोस्की forty eight goal and nine assist के साथ में। सो लेवेंडोस्की एंड मुलर डेफिनेटली अच्छी चॉइस बनेंगे। उसके बाद में आ, मैं कंसिडर करता हूँ उधर से किमिच को असिस्ट वगैरह काफ़ी अच्छे दे सकते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा जो है चांसेस क्रिएट करते हैं जिसके पॉइंट आपको Dream11 में मिलते हैं। सो किमिच इधर से and Muller and Lewandowski I think safe choices बनते हैं। उसके बाद आते थोड़ा सा रिस्कियस, देन उसके बाद गेनेब्री को मैं थोड़ा सा रिस्की में डालता हूँ, सीन को थोड़ा सा रिस्की में डालता हूँ। हालांकि सीन गेनेब्री से ज़्यादा अच्छे प्लेयर मेरे को लगते हैं। उसके बाद डिफेंस में आ जाते हैं, देन डेवीज़ उपामकैनो काफ़ी अच्छी चॉइस हो आ, हो सकता है आज के लिए। आई थिंक कि थोड़ा सा डिफेंस मेरे को कमज़ोर लग रहा है, जिस वजह से बोरुसिया मोनचेनग्लैडबैक के जो स्ट्राइकर्स है जैसे कि स्टेंडल हो गए, प्ली हो गए, न्यूहास हो गए, हरमन हो गए, सो ये जो है काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट जो है आज के लिए डाल सकते हैं एंड गोल्स वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से निकाल के आ सकते हैं। आ, बाकी इंजरी न्यूज़ की बात करूँ तो हर्नांडीज, पवार्ड, रोका, चोपोमो ये तीनों नहीं खेलने वाले। चोपोमोटिंग, रिचार्ड्स एंड टोलिसो जो है डाउटफुल है। पेनल्टी की बात करूँ तो लेवेंडोस्की पेनल्टीज ले सकते हैं, मुलर भी लेते हैं। बाई चांस अगर लेवेंडोस्की फील्ड से बाहर चले गए या फिर लाइक सब्स्टिट्यूट हो गए या नहीं खेल रहे हैं, लाइनअप में नहीं है, देन उसके इसमें मुलर लेते हैं। बट हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि लेवेंडोस्की अगर फील्ड पर है तो वही पेनल्टी जो है लेने वाले हैं। फ्री किक्स की बात करें, लेवेंडोस्की या फिर किमिच जो है फ्री किक्स वगैरह पिक कर सकते हैं। अदर प्लेयर कोई थे नहीं ज़्यादा। रिसेंट फॉर्म की बात करूँ तो लास्ट पाँच मैचेस में मोनचेनग्लैडबैक ने चार विन किए हैं, सिर्फ एक हारे हैं। बात करूँ बेयर्न की, देन उनके जो पिछले पाँच मैच है उसमें वो तीन हारे हैं, एक ड्रॉ, एक ही मैच जीत पाए। उनका जो लास्ट पिछला मैच विन आया था वो चार मैच पहले आया था। सो क्लब फ्रेंडली में इतनी ज़्यादा कुछ खास इनकी फॉर्म रही नहीं है। लेट्स सी बुंदेसलीगा किस तरीके से स्टार्ट करते हैं। बट एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि uh, जो बेयर्न है वो काफ़ी अच्छी टीम है, लाइक मोस्टली सभी टीम्स के अगेंस्ट उनका अच्छा रिकॉर्ड है। बट जब बात आती है मोनचेनग्लैडबैक के अगेंस्ट में तो वो थोड़ा सा फिर फीका पड़ जाता है उनका। बात करूँ तीस मैचेस ओवरऑल हेड टू हेड दस जीते हैं मोनचेनग्लैडबैक ने, छः रहे ड्रॉ, फोर्टीन जीते हैं बेयर्न ने। होम ग्राउंड की बात करता हूँ, जब भी मोनचेनग्लैडबैक के होम ग्राउंड में मैच होता है देन उस केस में थर्टीन हुए, पाँच मोनचेनग्लैडबैक, चार ड्रॉ एंड चार बेयर्न, सो एक मैच से आगे निकल जाते हैं। एंड यहाँ पे थोड़ा सा एक फोर्टीन टेन का जो है रेशियो देखने को मिलता है। सो, ये कुछ जो अब तक इनका ओवरऑल हेड टू हेड के रहा है। बाकी रिसेंट मैचेस की बात करें, पिछले पाँच मैचेस में तीन जीते हैं मोनचेनग्लैडबैक ने एंड दो जीते हैं इधर से बेयर ने जो ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन में आया था। So most of the times अगर आप देखोगे तो दोनों टीम्स की तरफ से जो रिसेंट में तो एटलीस्ट गोल होते हुए दिख रहे हैं। उससे पहले सिक्स नील था एंड टू नील से जो बोरुसिया एंड म्यूनिक ने एक दूसरे को हराया हुआ है। बाकी आई थिंक कि आज का स्कोर जो है वो भी थोड़ा सा मोनचेनग्लैडबैक या बेयर्न के फेवर में इक्वली जा सकता है। थोड़ा सा अनप्रडिक्टेबल हो सकता है इसकी गोल स्कोरिंग में, बट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एटलीस्ट बोरुसिया की तरफ से एक गोल तो देखने को मिल सकता है स्टिंडल या प्ली की तरफ से, एंड दो गोल्स इधर से बेयर्न की तरफ से लेवेंडोस्की एंड मुलर के खाते में जा सकते हैं। सो ये कुछ जो है टू वन एक गोल प्रेडिक्शन हो सकता है in favour of Bayern Munich. So safe captain vice captain की बात करूँ तो लेवेंडोस्की सबसे safe captain vice captain Muller हो सकते हैं। वाइस कैप्टन के लिए स्टिंडल काफ़ी अच्छी चॉइस है। एंड uh, बात करूँ मैं प्लीज़ थोड़े से रिस्केस्ट चॉइस बनेंगे वाइस कैप्टन के लिए, बाकी सेफ के लिए स्टिंडल के साथ में जा सकते हो। अब चलते हैं अपना स्मूली की टीम के ऊपर। सो ये रह सकते हैं आपके लिए कोई टीम जिसमें सोमर को पिक किया है गोलकीपिंग में, एटलीस्ट बेयर्न थोड़ी सी मेरे को सही टीम लग रही है विन करने के लिए। सो इसी वजह से सेवन फोर कॉम्बिनेशन के फेवर में। बाकी मेन प्लेयर जो है वो मैंने मोनचेनग्लैडबैक के भी मिस नहीं किए। एलवेदी को पिक किया है, न्यू हास है एंड देन स्टिंडल है। प्ली को मिस करना पड़ा क्योंकि वो थे फॉरवर्ड सेक्शन में, फॉरवर्ड में मैं तीन ही जो है प्लेयर कंसिडर कर सकता हूँ। सो स्टिंडल, लेवेंडोस्की एंड मुलर मेरी फर्स्ट चॉइस रहेंगे। उसके बाद में मिडफील्ड सेक्शन में सेन है, किमिच है, न्यू हास है। चाहो तो आप इधर से एक डिफेंडर की जगह पर गोरेट्सका को पिक कर सकते हो, बट मे भी थोड़ी सी आपको क्रेडिट की भी फिर दिक्कत आ सकती है अगर गोरेट्सका को नाइन क्रेडिट में दिया हो तो, बट एट पॉइंट फाइव में है। देन आप ऑलमोस्ट लाइक इधर से ओपाम कैनो या डेविस को मिस करके जो है गोरेट्सका के साथ में जा सकते हो अगर आप जाना चाहो तो। सो ये कुछ हो सकते हैं अभी के लिए टीम। बाकी ग्रैंड लीग के लिए चॉइस मैं आपको बता देता हूँ किसको आप ट्राई कर सकते हो अपनी टीम्स में। देन थुरम की जगह पर हरमन को ट्राई करना ग्रैंड लीग में जा रहे हो तो। एंड बात करूँ मैं इधर से, देन न्यू हास की जगह पर आप जा सकते हो किसी और प्लेयर के साथ में, जैसे कि दूसरे ऑप्शंस भी आपको बता देते हैं। वोल्फ के साथ आप देख सकते हो जाने का, काफ़ी कम लोगों के प्रेफरेबल चॉइस रहने वाले हैं। सो वोल्फ एक अच्छी चॉइस बनेंगे ग्रैंड लीग के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन भी जरूर से ट्राई करना अगर आप टीम में पिक करो। एंड किमिच की जगह पर गोरेट्स का एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं ग्रैंड लीग में। बाकी का एंड बोनासार या फिर उपाम कैनो की जगह पर नियांजो अगर कुछ कर देते हैं तो, बाकी कम काफ़ी कम चांसेस है लाइक असिस्ट गोल करे कोई डिफेंस प्लेयर, बट अगर कर देते हैं देन डेफिनेटली एक अच्छी चॉइस बनेंगे। एंड इधर से जो है स्केली मोनचेनग्लैडबैक की तरफ से। सो ये कुछ प्लेयर्स हैं जिनका काफ़ी कम लोगों पर ध्यान है एंड आपको ग्रैंड लीग विन करा सकते हैं। सो जरूर से इनको अपने जो कॉम्बिनेशंस में रखना। बाई कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो डेफिनेटली लेवेंडोस्की, मुलर एंड स्टेंडल जो है काफ़ी अच्छी चॉइस बनेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तीनों ही प्लेयर्स मैं प्रेफर करूँगा लेवेंडोस्की एंड स्टेंडल को। सो ये रहेगी अभी के लिए टीम। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को देन लाइक कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में मेरे को अपने फीडबैक सजेशन जो भी है जरूर से बताना। एंड आई होप आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, अगर नहीं किया तो फटाफट से कर लो एंड बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आप जो कोई मैच की वीडियो मिस ना करो। एंड आई होप आप आज के मैच में काफ़ी अच्छा विन करो। All the best for this match guys, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।